नमस्क्रा दोस्तों मैं हूं पूरवेश्व आप देखरों मैं Simply Support दोस्तों आज के वीडियों बात करना लें हम Windows 10 के बारे में Windows 10 में screenshot कैसे लें और किस तरीके से हम screenshot एजी ले सकते हैं तो दोस्तों चलते हैं मेरे computer screen की और आप देख सकते हो हम अभी तक जो हमारा तरीका होता है screenshot लेने का वह बेकुछ सिंपल सा तरीका होता है हम स्टार्ट पर क्लिक करते हैं पर हमारा पाद इसमें Windows का by default एप होता है जिसका नाम है Snipping Tool तो हम वहां पर जाते हैं और वहां पर जाने के बाद में आप screenshot ले पाते हो जिसका तरीका कुछ इस तरह से हैं आप सिंपल सर्च करके भी इस चीज को ले सकते हो जो की ज्यादा फास्ट होता है कभी भी Windows 10 में कोई program सर्च करना हो तो बहुत फास्ट होग करता ही स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और जो program चाहिए हम लिख सकते हैं तो जैसे ही मैं नहीं लिखा Snipping Tool आ चुका है यहां पर क्लिक करके और इसके बाद में हम New पर क्लिक करते हैं फिर हम selected area select करके और हम जैसे मां शोड़ेंगे तो यह हमारा screenshot आ चुका है जो जितने अरिया हमने select किया है अब इसे हम सेव करेंगे तो दोस्तों यह वाला तरीका नोड़ा लंबा हो जाता है आप फिर इसे सेव करोगे तो इस तरह से यह पुराना हमारा तरीका है अब हम आपको इससे कमांड बताएंगे जिससे एक क्लिक में आपका screenshot आ जाएगा तो सिंपल सा विंडो की प्लस सिफ्ट प्लस एस यह प्रेस करते ही हम हमर पास से के मिन खुल जाएगा यहां पर हम सीधा फिल स्क्रीन पर क्लिक करेंगे हमारे screenshot रेडी हो चुका है अब हम इसे कहीं भी सेव करके पर हमारे काम में ले सकते हैं तो जैसे यह हमने देखा इसका है screenshot आ चुका है अब इसे सेव किया और यह मैं by default location इसकी my pictures होती है pictures होती है अब यहां पर सेव कर लिया और आप चाहो तो इसे कोई भी location पर सेव कर सकते हो तो इस तरह से हमारे screenshot हो जाता है तो दोस्तों आप देख सकते हो यह भी screenshot अमने लिया है यह कुछ इस तरह से screenshot है और अब आप इसे हम दुबाय चेक करते हैं हमें कोई भी screenshot लेना हो तो window की plus shift plus s जैसे लिया एक ही menu खुला इसमें full screen पर क्लिक किया screenshot आ चुका है और आप इसे आप कहीं भी सेव कर सकते हो दोस्तों एक हिसमें को इसमें भी आप selected area ले सकते हो इसके लिए हमें सेम कमांड दबाना window की shift और s दबा के अगर हम first वाला option select करते हैं तो आप same to same जो area select करोगी केवल उसी के screenshot ले पाऊगे तो मिंस इस command से आपको start में जाके search करना नहीं पड़ेगा सीधा आपका snipping tool खुल जाएगा और वो दोनों मोड में काम करेगा वहने क्लिक फुल स्केंड मोड क्योंकि अगर आप हाथ से स्लेक्ट करोगे फुल मोड तो प्रॉपर होनी पाएगा या start वाले बटन ये को फिल स्लेक्शन में नहीं आपाएगा तो आप इस तरह से स्किंशोट ले सकते हो और ये तरीका थोड़ा एजी हो जाएगा और आज के लिए वस इतना ही और मिलते माइं नेक्स विडियो में कुछ इस तरह की टेक्निक चुज़े के साथ तरक के लिए बाए